पहला क्वेश्चन क्या है कि देश की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष का नाम क्या है? तो आप सभी को पता है कि इजी क्वेश्चन है, आप लोग कर लेंगे कि मीरा कुमार तो करेक्ट आंसर, लेकिन इससे दो तीन फैक्ट और समझिए और जानिए, है ना। यहाँ पे अगर बात करें कि देश की प्रथम महिला की बात होगी कि मीरा कुमार थी, ठीक है, मीरा कुमार थी देश की प्रथम महिला लोक सभा अध्यक्ष। लेकिन अगर यहाँ से क्वेश्चन और भी बढ़ता है, बनता है कि वर्तमान में, ठीक है, वर्तमान में लोकसभा का अध्यक्ष कौन है, तो यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, करंट अफेयर्स में ये क्वेश्चन पूछेगा, ओम बिरला, ठीक है, ओम बिरला जो है वर्तमान में लोकसभा के अध्यक्ष हैं, ठीक, और ये कोटा से सांसद हैं, ठीक है, कोटा से ये सांसद हैं। तो यहाँ से दो फैक्ट और आपको समझ में आया, ठीक है, जानने वाली चीज़ होगी। एक चीज़ और यहाँ ध्यान रखिएगा, ये तो यहाँ पे हो गई थी प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष का नाम पूछा गया था, लेकिन यहाँ पे पूछेगा कि भारत का प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे, ठीक है। अगर पुरुष की बात करें, अगर पुरुष की बात करें इसमें और उसमें प्रथम की बात करें तो प्रथम कौन थे, याद रखिएगा जी we Mavalankar, ji we Mavalankar, ठीक है, मावलंकर, ये जो थे लोकसभा के प्रथम अध्यक्ष थे, ठीक है। तो यहाँ से आपको कौन-कौन फैक्ट याद हुआ कि वर्तमान में जो ओम बिरला है ये लोकसभा के अध्यक्ष हैं, और प्रथम अगर बात करें कि पुरुष में कि वर्तमान प्रथम पुरुष में अगर लोकसभा अध्यक्ष की बात करते हैं तो जी we Mavalankar थे। देश की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष थी मीरा कुमार, ठीक है। चले आगे बढ़ेंगे सवाल पे। भारत में सती प्रथा को कब प्रतिबंधित किया था? तो कब प्रतिबंधित किया था यहाँ पे समझिएगा बात। सबसे पहले यहाँ पे इंपॉर्टेंट है कि किसके शासनकाल में, किसके मीन्स की कहने का मतलब किसके सहयोग से, किसके सहयोग से हुआ था। तो यहाँ पे दो व्यक्ति का नाम याद रखिएगा, एक तो लॉर्ड विलियम, विलियम बेंटिंक को याद रखिएगा और दूसरा यहाँ पे याद रखिएगा राजा राम मोहन राय को, ठीक है। अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिंक, ठीक है, विलियम बेंटिंक और राजा राम मोहन राय, ठीक है, राजा राम मोहन राय, ठीक है, इन दोनों के जो है आ, कह सकते हैं कि प्रयास से ये जो सती प्रथा को समाप्त किया गया है ना, अठारह सौ उनतीस ईस्वी में। अठारह सौ उनतीस ईस्वी में किस एक्ट के तहत, एक्ट जो था यहाँ पे याद रखिएगा सत्रह, ठीक है, एक्ट सत्रह के तहत इसको क्या किया गया, अवैध घोषित कर दिया गया, ध्यान रखिएगा। यहाँ से एक दो बातें और, जैसे कि सती प्रथा का अगर सांकेतिक जो प्रमाण मिला था, है ना, सांकेतिक प्रमाण कब मिल, कहाँ मिला था, सांकेतिक प्रमाण जो मिला था आपको अथर्ववेद में मिला था, है ना, अथर्व वेद में मिला था। यहाँ से एक और फैक्ट है, एक चीज़ और याद रखिए, भानुगुप्त के जो है, भानुगुप्त के एरन अभिलेख में, एरन जो अभिलेख था, ठीक है, एरन अभिलेख में सर्वप्रथम सती प्रथा का उल्लेख अभिलेखीय प्रमाण मिलता है। तो यहाँ से और भी फैक्ट याद हुआ। सांकेतिक प्रमाण कहाँ से मिलता है? अथर्ववेद में। भानुगुप्त के एरन अभिलेख से जो सती प्रथा का अभिलेख, जो प्रथम सर्वप्रथम सती प्रथा का अभिलेख का प्रमाण मिलता है। लॉर्ड विलियम बेंटिक और राजा राम मोहन राय के प्रयास से एक्ट सत्रह के तहत अठारह सौ उनतीस में इसे अवैध घोषित कर दिया गया, है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। भू राजस्व की दर किसके काल में सर्वाधिक था? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी, ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि जवाहरलाल नेहरू ने प्रथम बार अखिल भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष कब बने थे, है ना। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा यहाँ पे उन्नीस सौ उनतीस में, ठीक है, लाहौर के अधिवेशन में उन्नीस सौ उनतीस के कहाँ पे, किसमें, कहाँ, तो लाहौर अधिवेशन, ठीक है, लाहौर अधिवेशन में, कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में अध्यक्षता इन्होंने उन्नीस सौ उनतीस में किया था, ठीक है। और यहाँ पे एक चीज़ और फैक्ट वाली बात है, यहाँ पे दूसरा फैक्ट है कि पूर्ण स्वराज की मांग, पूर्ण स्वराज की मांग यहीं पे किया गया था, इसी समय किया गया था पूर्ण स्वराज, स्वराज की मांग, ठीक है, पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, ठीक है। हालांकि 1936 में भी, ये, अ, 1936 में भी कहाँ से यहाँ पे बात करेंगे, यहाँ पे जो इनकी जो होती 1936 में भी लखनऊ, यहाँ पे लखनऊ के ही, लखनऊ याद रखिए 1936 में भी लखनऊ के अधिवेशन में, अ, कांग्रेस का अध्यक्षता किए थे। और एक बार और की यहाँ पे बात करते हैं 1937 में भी किए थे, ठीक है। तो 1936 और सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस में कहाँ किए थे? फैजपुर में, ठीक है, फैजपुर। तो उन्नीस सौ उनतीस में लाहौर अधिवेशन, 1936 में लखनऊ अधिवेशन कांग्रेस के, और उन्नीस सौ सैंतीस में फैजपुर अधिवेशन कांग्रेस के, ठीक है, इन्होंने, अ, यहाँ पे हिस्सा थे इसके, ठीक है। और एक चीज़ और यहाँ से फैक्ट याद करिए है कि 1936 ईस्वी के लखनऊ अधिवेशन में, कांग्रेस के अधिवेशन में घोषणा किया कि मैं एक गणतंत्रवादी हूँ, ठीक है। तो दो तीन फैक्ट आपने यहाँ से और सीखा। आगे बढ़ेंगे, भारत में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिला? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा मेहरगढ़, ठीक है। सा-, जो भारत में कृषि का प्राचीनतम साक्ष्य जो मिला था मेहरगढ़ से मिला था, है ना। चलिए, और ये कहाँ है, अगर बात करें मेहरगढ़ है कहाँ, तो ये आपका दक्षिण बलूचिस्तान का भाग है जो कि पाकिस्तान के क्षेत्र में पड़ता है, ठीक। चलिए यहाँ से एक और फैक्ट अगर जानना चाहेंगे तो यहाँ पे लोथल के बारे में देख रहा हूँ कि लोथल, लोथल के बारे में अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है कि लोथल जो है हड़प्पा सभ्यता का स्थल था, जहाँ पे बंदरगाह, बंदरगाह का, ठीक है, बंदरगाह का प्रमाण मिला था।
ठीक है, बंदरगाह का प्रमाण यहीं से मिला था लोथल में, ठीक, हड़प्पा सभ्यता का। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। भारत में परमाणु ऊर्जा का जनक कौन थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, रेलवे में रिसेंटली क्वेश्चन भी पूछा गया कि भारत में परमाणु ऊर्जा के जनक कौन थे, तो आप लोग सभी बता दीजिएगा इजी वे में, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा, ठीक है, डॉक्टर होमी जहांगीर भाभा। लेकिन यहाँ से क्वेश्चन क्या आया था एग्जाम में जरा जानेंगे, जो रिसेंटली रेलवे के पेपर में आया था कि परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब हुई थी? परमाणु ऊर्जा आयोग, ठीक है, आयोग की स्थापना, की स्थापना पूछा गया, तो इसका आंसर हो जाएगा 1948 में, 1948 में। एक पूछा गया था परमाणु ऊर्जा, ठीक है, परमाणु ऊर्जा विभाग की स्थापना कब हुआ था? विभाग की स्थापना पूछा था, कब हुआ था? 1954 में। तो ये क्वेश्चन पूछा गया एग्जाम में, ठीक है, रिसेंटली। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि चीन व अरुणाचल प्रदेश की सीमा पर स्थित दर्रा का क्या नाम है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा योंग याप, ठीक है, योंग याप। अब यहाँ से और भी चीज़ें हैं, ध्यान रखिएगा, जैसे कि मणिपुर में, ठीक है, मणिपुर में कौन सा दर्रा है? मणि, मणिपुर में कौन सा दर्रा है? तुजू दर्रा है, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। दूसरा मैं लिखा रहा हूँ अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है, अरुणाचल में कौन सा दर्रा है? तो यहाँ पे बॉम्बे, बोमडीला, ठीक है, बोमडीला। एक और है दीकू, ठीक है। चलिए एक और यहाँ पे सिक्किम में भी याद रखिए, जो कि पूछा जाता है एग्जाम में कई बार, सिक्किम में, ठीक है, सिक्किम में कौन सा? नाथुला दर्रा, बहुत बार पूछा गया नाथुला दर्रा, ठीक है, या फिर जाय, यहाँ पे जायलेपला। तो तीन तो यहाँ से याद हो गया। एक और याद रखिएगा कि जैसे कि उत्तराखंड में, चौथा उत्तराखंड में, उत्तराखंड में कौन सा भाई, नोट कर लीजिए, उत्तराखंड में हो जाएगा यहाँ पे लिपुलेख, ठीक है, ये भी पूछा गया काफ़ी बार, लिपुलेख, है ना। अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर में, जम्मू कश्मीर में बात करते हैं तो कौन सा? बनीहाल, ठीक है, बहुत बार पूछा गया बनीहाल दर्रा, ठीक है। फिर एक और यहाँ से पूछा जाता है जोजिला, जोजिला दर्रा यहाँ से पूछा जाता है। उत्तराखंड जम्मू कश्मीर में और याद कर लीजिएगा बुर्जिल, ठीक है, ये भी पूछा जाता है, ठीक है, तो आप नोट कर लीजिएगा, याद रहेगा। चलिए अच्छा, एक और हिमाचल प्रदेश में याद रखिएगा, छठा में हिमाचल प्रदेश, ठीक है। हिमाचल प्रदेश में कौन सा दर्रा भाई? तो यहाँ पे रोहतांग, ठीक है, रोहतांग हो गया। एक और नोट कर लीजिए, बरा लाचा। चलिए मैंने बता दिया, पाँच छः बता दिया, आगे बढ़ेंगे। व्यापार की दृष्टि से संसार का सबसे अधिक व्यस्तम महासागर कौन सा है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा कौन सा होगा जल्दी बताइए। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अटलांटिक महासागर। इसका आकार पूछा जाता है तो एस आकार का होता है, एग्जाम में पूछा जाता है कई बार, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल में, सवाल नंबर नाइन पर कि जब पानी उबलता है तो इसके ताप पर क्या प्रभाव पड़ेगा? जब पानी उबलता है तो इसके ताप पर क्या प्रभाव पड़ेगा, इसका आपको आंसर आपको बताना है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एक समान रहता है, ठीक है, एक समान रहता है। आगे बढ़ेंगे, पूर्व का मोती व रतन द्वीप किस देश को कहा जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा श्रीलंका, ठीक है, श्रीलंका। यहाँ से एक दो बातें फैक्ट करने, याद करने वाली बात है, जैसे कि बेसिन ऑफ द वर्ल्ड किसको कहा जाता है? बेसिन ऑफ द वर्ल्ड किसको कहा जाता है? नोट कर लीजिएगा, स्टॉकहोम को, ठीक है, स्टॉक होम को। एक क्वेश्चन यहाँ से ये भी याद कीजिएगा, काफ़ी एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक। एक क्वेश्चन आता है, लिली का देश किसे कहा जाता है? लिली का देश, लिली का देश किसे कहा जाता है? तो कनाडा को, ठीक है, कनाडा को। फिर एक और आता है land of midnight sun, land of midnight sun किसको कहा जाता है? नॉर्वे को। किसको कहा जाता है? नॉर्वे को। चलिए आगे बढ़ेंगे इस सवाल पे कि देश का पहला भूवैज्ञानिक संग्रहालय कहाँ बनाया गया? ठीक, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? जैसलमेर, ठीक है, जैसलमेर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और जैसलमेर भारत का सबसे गर्म जिला है, ठीक है, ये भारत का सबसे गर्म जिला है, ठीक है, एक फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे, किसका शासनकाल मुगल स्थापत्य कला का, मुगल स्थापत्य कला का स्वर्ण युग कहा जाता है? किसको कहा जाता है? किसके शासनकाल को? कुछ शाहजहां के शासनकाल को कहा जाता है, ठीक है, शाहजहां के शासनकाल को कहा जाता है। और यहाँ से एक और क्वेश्चन याद रखिए कि जहांगीर के शासनकाल को पता है क्या कहा जाता है? जहांगीर के शासनकाल को इसको कहा जाता था स्वर्ण का या चित्रकार का, ठीक है, स्वर्ण काल का चित्रकला, है ना, मुगल काल का स्वर्ण काल चित्रकला के लिए, ठीक है।
कह सकते हैं यहाँ पे चित्रकला का स्वर्ण काल, है ना, चित्रकला का स्वर्ण काल कहा जाता था जहांगीर के शासनकाल को, है ना। तो यहाँ से एक और फैक्ट याद रखिएगा, बाबर का बेटा कौन था? तो बाबर का बेटा हुमायूं। हुमायूं का बेटा कौन था? अकबर। अकबर का बेटा कौन था? जहांगीर। जहांगीर का बेटा कौन था? शाहजहां। और शाहजहां का बेटा कौन था? औरंगजेब। औरंगजेब। ये फैक्ट याद रखिएगा, है ना। एग्जाम में कभी इसका जो है क्रम पूछ दिया जाता है। चलिए आगे सवाल पे बढ़ेंगे। पृष्ठ तनाव की ऐसा मात्रक क्या होता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या होगा? न्यूटन मीटर, है ना। इसका जो करेक्ट आंसर होगा क्या होगा वो न्यूटन पर मीटर, है ना, सॉरी न्यूटन पर मीटर इसका करेक्ट आंसर होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। चलिए यहाँ पे एक, एक फैक्ट और याद रख लीजिए, यहाँ पे तो न्यूटन मीटर इसका जो करेक्ट आंसर होगा ही होगा। एक फैक्ट और, और याद रखिएगा, इसका जो है ना जो डायमेंशनल फार्मूला पूछा जाता है एग्जाम में, डायमेंशनल फार्मूला, ठीक है, काफ़ी बार पूछा जाता है कि इसका डायमेंशनल फार्मूला क्या होता है। तो पृष्ठ तनाव को हम कैसे लिखते हैं, इसको गामा से, से सूचित करते हैं और फोर्स बाई एल लिखते हैं। तो इसका जो डायमेंशनल फार्मूला होगा वो होगा M one L zero T minus two होता है, ठीक है, ये रट लीजिएगा, ठीक है। यहाँ से एक चीज़ और, यहाँ पे फोर्स का भी पूछ, पूछा जाता है कई बार कि फोर्स का क्या होता है डायमेंशनल फार्मूला, तो फोर्स का लिख लीजिए M L T minus two, ठीक है, M L T minus two, ठीक। यहाँ पे मैं अच्छा से नहीं लिखा तो मैं फिर से लिखता हूँ M L T minus two, ठीक है। चलिए यहाँ पे मैं फिर से लिख देता हूँ, अच्छा से नहीं दिख रहा है यहाँ पे। एफ बराबर M L T minus two, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे, यहाँ तक तो हो गया है ना। अच्छा यहाँ पे एक चीज़ और छूट गया था, न्यूटन मीटर को या फिर इसको क्या लिखा जाता है, डाइन पर सेंटीमीटर भी इसको लिखते हैं, है ना, न्यूटन पर मीटर या डाइन पर सेंटीमीटर भी लिखा जाता है। चलिए आगे बढ़ेंगे, विद्युत ऋणात्मक सबसे अधिक किस तत्व में होता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा फ्लोरीन, ठीक। आगे बढ़ेंगे सवाल पे, साधारण नमक का रासायनिक यौगिक कौन सा है, तो इसका हो जाएगा करेक्ट आंसर सोडियम क्लोराइड यानी कि एन ए सी एल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि क्लोरीन क्लोरोफिल में निम्न में से कौन सा तत्व मौजूद होता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। आगे बढ़ेंगे सवाल पे, पृथ्वी वायुमंडल में सर्वाधिक मात्रा में पाया जाने वाला तत्व कौन सा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नाइट्रोजन। आगे बढ़ेंगे सवाल पे, निम्नलिखित में कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है, तो देखिए बैक्टीरिया से कौन सा रोग होता है, तपेदिक जो होता है बैक्टीरिया से होता है, बाकी ये जो होता है वायरस से होता है, मम्स जो होता है ये भी वायरस से होता है। ये आपका डिजीज़ जो है लीवर से रिलेटेड है, ठीक है, ये लीवर का डिजीज़ है, ठीक, ध्यान रखिएगा। और मम्स में होता क्या है कि ये आपका जो सैलिवरी ग्लैंड है वो स्वेलिंग हो जाता है, है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि अस्मे, अस्मेलाइट, है ना, इसको आप इंग्लिश में लिख लीजिए, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ अस्मेलाइट। अस्मेलाइट जो है किसका, किस धातु का अयस्क है ये पूछा गया है। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कोबाल्ट का, है ना, इसका हो जाएगा कोबाल्ट। निकल की अगर बात करें तो निकल का जो है अयस्क कौन सा, अयस्क का नाम क्या है, तो निकल का नोट करना चाहिए, नोट कर लीजिएगा मीलेराइट, ठीक है, मीलेराइट, ठीक। और कैडमियम का अगर अयस्क लिखना चाहे तो लिख सकते हैं कि ग्रीनो, ग्रीनोकाइट, ठीक है। चलिए अब क्रोमियम तो क्रोमाइट से निकलता है। चलिए दो चार फैक्ट, फैक्ट आपको याद हो गए। आगे बढ़ेंगे कि जहाज के पंखा बनाने में किस मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डेल्टा मेटल। आगे बढ़ेंगे सवाल पे, पीलिया बीमारी से शरीर में कौन सा अंग प्रभावित होता है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा लीवर, ठीक है। पीलिया यानी जॉन्डिस, जॉन्डिस में लीवर जो होता है वो इफेक्ट होता है, ठीक है, ये प्रभावित होता है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि पोलियो वैक्सीन का विकास किस वैज्ञानिक ने किया था, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ए एंड बी, मतलब कि जॉन साल्क एवं अल्बर्ट साबिन, ठीक है, दोनों थे। आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि मनुष्य का सौंदर्य के अध्ययन को क्या कहा जाता है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कैलोलॉजी, ठीक है, इसको इंग्लिश में लिखना चाहिए, लिख सकते हैं कैलोलॉजी, ठीक है, कैलोलॉजी। अगर आप बात करेंगे यहाँ पे ओनीरोलॉजी का, है ना, यहाँ पे ओनीरो लिखा हुआ, ओनीरोलॉजी किसका अध्ययन होता है, तो स्टडी ऑफ ड्रीम्स, ठीक है, स्टडी ऑफ ड्रीम्स की बात करें तो ओरी ओनीरोलॉजी इसको कहा जाता है। और कीमोथेरेपी जो होता है कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए होता है यूज़, ठीक है, कैंसर के ट्रीटमेंट के लिए, कैंसर ट्रीटमेंट के लिए, ठीक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे, लोकसभा में मंत्री परिषद के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव को लाने के लिए न्यूनतम सदस्य की संख्या कितनी होनी चाहिए, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिफ्टी। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि साख मुद्रा को अन्य किस मुद्रा के मीन्स अन्य किस नाम से जाना जाता है, साख मुद्रा को, है ना। यहाँ ये पूछा गया क्वेश्चन कि साख मुद्रा को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा स्वर्ण मुद्रा, ठीक है, इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा स्वर्ण मुद्रा। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि प्रधानमंत्री द्वारा शुरू की गई मेक इन इंडिया कब शुरुआत किया गया था, इसकी शुरुआत कब की गई थी, तो 25 सितंबर, ठीक है। और 25 सितंबर ये खास दिन इसलिए भी हो जाता है, यहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी एवं पंडित मोहन मदन मोहन मालवीय का जन्मदिन भी था, ठीक है ना। यहाँ पे अटल बिहारी वाजपेयी एवं पंडित मदन मोहन मालवीय जी का क्या था, जन्मदिन था, ठीक है, 25 सितंबर को, ठीक। और इसी दिन 25 सितंबर को मेक इन इंडिया जो है यहाँ पे इसकी शुरुआत हुई थी, क्लियर। यहाँ पे काफ़ी बार ये क्वेश्चन पूछा भी जाता है, इसलिए ध्यान रखिएगा 25 सितंबर को मेक इन इंडिया का शुरुआत किया गया था, ये योजना का शुरुआत किया गया था। और एक यहाँ से एक और क्वेश्चन याद रखिए, 2014 में काफ़ी फेमस, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन था उस समय के लिए, खासकर जब जनधन योजना आया था, है ना, और आज भी इसकी जो है विस्तार हो रहा है धीरे धीरे, जनधन योजना, है ना, गांव कस्बों में। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि राष्ट्रीय आपात की घोषणा राष्ट्रपति द्वारा किस अनुच्छेद के अंतर्गत किया जाता है? राष्ट्रीय आपात की घोषणा तीन सौ बावन अनुच्छेद के तहत किया जाता है, ठीक है। तीन तरह का जो आपात होता है, तीन सौ बावन, तीन सौ छप्पन और तीन सौ साठ। तो तीन सौ छप्पन में क्या होता है, राष्ट्रपति शासन होता है, लगता है इसमें, ठीक है, राष्ट्रपति शासन लगता है। और तीन सौ साठ में क्या होता है भाई, वित्तीय, ठीक है, यहाँ पे वित्तीय आपात लगता है, वित्तीय आपात। एक क्वेश्चन और यहाँ से दो फैक्ट और याद हो गया आपको, है ना। एक चीज़ और यहाँ पे ध्यान रखिएगा, तीन सौ साठ की अगर बात करते हैं, वित्तीय आपात की बात करते हैं, तो अभी तक एक बार भी लागू नहीं हुआ है, है ना, एक बार भी, एक बार भी लागू नहीं हुआ है, है ना, ये फैक्ट यहाँ से याद रखिएगा। और अगर बात करते हैं कि आपात, राष्ट्रीय आपात की बात करें तो ये अब तक तीन बार लग चुका है, ये अब तक तीन बार लग चुका है। कब कब? तो उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ इकहत्तर और उन्नीस सौ पचहत्तर। इसमें कब लगा था कि जब चीन आक्रमण हुआ था तब, चाइना आक्रमण हुआ था, यहाँ पे भारत पाकिस्तान का जब युद्ध हुआ था तो, ठीक है, भारत और पाक का युद्ध हुआ था तब। और ये उन्नीस सौ पचहत्तर हुआ था कि आंतरिक अशांति के कारण, है ना, आंतरिक अशांति के कारण। हालांकि जो अब आंतरिक अशांति की बात करते हैं तो चौवालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा <clears throat> यह प्रावधान किया गया था कि केवल विदेशी आक्रमण, ठीक है, या आंतरिक सशस्त्र विद्रोह होने पर ही आपातकाल की घोषणा किया जा सकता है। आंतरिक अशांति के कारण अब यह नहीं किया जा सकता है, है ना। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि निम्नलिखित में कौन सा एक कोशिकीय जीव है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा एकाइनोडर्म्स, ठीक है। आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि मिर्च किस कुल का पौधा है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सोले सोलेनेशी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आती है, कांग्रेस के पचपनवा अधिवेशन मेरठ की अध्यक्षता किसने किया था, है ना, पचपनवा अधिवेशन किसने किया था, ठीक, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए देख, इसका देखते हैं आंसर क्या होगा।
तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा जे बी कृपलानी, ठीक है। पचपनवा जो था अधिवेशन मेरठ की अध्यक्षता किसने किया था? जे पी कृपलानी। कब किया था? 1946 में, ठीक है, 1946 में आज़ादी के समय, ध्यान रखिएगा, ठीक है। और एक क्वेश्चन यहाँ से ये भी आता है कि यहाँ पे स्वतंत्रता के समय कांग्रेस के अध्यक्ष जे पी कृपलानी थे, क्योंकि उन्नीस सौ छियालीस सैंतालीस में यहाँ पे जो था भारत आज़ाद के जो समय का दौर शुरू हो चुका था यहाँ पे आज़ादी का। और अगर बात करते हैं आज़ादी के बाद, ठीक है, आज़ादी के बाद, आज़ादी बाद 1948 में, ठीक है, आज़ादी बाद कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ था, जो जयपुर में हुआ था, किसने किया था? जयपुर में किया था पट्टाभी सीतारमैया ने, ठीक है, पट्टाभी सीतारमैया 1948 में, ठीक है। छियालीस में, उन्नीस सौ छियालीस में कांग्रेस आज़ादी के समय में मेरठ की अध्यक्षता जो कि पचपनवा था जेपी कृपलानी द्वारा। और यहाँ पे जेपी कृपलानी को एक बार और याद कीजिएगा यहाँ पे कि झंडा समिति के अध्यक्ष भी थे, ठीक है, ये झंडा समिति के क्या थे? अध्यक्ष भी थे, झंडा समिति के अध्यक्ष रहे थे, ठीक है। चलिए इतना फैक्ट याद होने के बाद आगे बढ़ेंगे कि किस अधिनियम द्वारा अठारह सौ तैंतालीस में दास प्रथा, तो दास प्रथा पर कब अंत हुआ था, ये क्वेश्चन आता है। दास प्रथा का अंत हुआ था अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में, किस एक्ट के तहत हुआ था, तो यहाँ पे जो आंसर होगा आपका एक्ट फाइव के द्वारा, ठीक है। तो कब हुआ था अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में और किस एक्ट के तहत, तो एक्ट फाइव, और किसके द्वारा ये भी पूछा जाता है, तो इसका जो आंसर होगा एलन बरो द्वारा, ठीक है। एलन बरो द्वारा क्या किया, इसे समाप्त किया गया, एलन बरो द्वारा, एलन बरो द्वारा क्या किया गया, समाप्त किया गया। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ से है, ठीक है, कि एक तो ये, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गया कि एलन बरो द्वारा ये दास प्रथा को समाप्त किया गया अठारह सौ तैंतालीस ईस्वी में एक्ट फाइव के तहत, ठीक है। अठारह सौ उनतीस में तो आप सभी को पता है कि सती प्रथा को अवैध घोषित किया गया था एक्ट सत्रह के तहत, जो कि इसके पहले वाले क्वेश्चन में मैं आपको बताया भी था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं डाउन्स। डाउन शीतोष्ण जो शीतोष्ण कटिबंधीय घास का मैदान किस देश में पाया जाता है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया। यहाँ से और भी क्वेश्चन आता है, जैसे कि आपको वेल्ट्स भी पूछ दिया जाता है कि बेल्ट्स के घास का मैदान को कहाँ है, तो ये है आपका साउथ अफ्रीका, दक्षिण अफ्रीका, ठीक है, नोट कर लीजिएगा। प्रेरी भी पूछा जाता है कई बार, तो प्रेरी कहाँ पे, यहाँ पे उत्तरी अमेरिका, ठीक है, उत्तरी अमेरिका। एक और पूछा जाता है पंपास, ठीक है, पंपास कहाँ पे, तो यहाँ पे पंपास हो जाएगा आपका अर्जेंटीना, ठीक है।
अर्जेंटीना, पंपास हो गया। फिर आगे बढ़ेंगे, कंपास की अगर बात करें तो कंपास कहाँ है? कंपास हो जाएगा आपका ब्राज़ील, ठीक। और अगर बात करते हैं यहाँ पे एक पुस्टाज भी पूछा जाता है, पुस्टाज ये है यूरोप का, ठीक। तो ये चार पांच फैक्ट याद रखिएगा। वेल्स दक्षिण अफ्रीका, प्रेरी उत्तरी अमेरिका, पंपास अर्जेंटीना, कंपास ब्राज़ील और पुस्टाज यूरोप, ठीक। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक रिपोर्ट कौन जारी कर, करता है ना, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक कौन जारी करता है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है, ठीक है। तो आप जरूर इन्हें नोट करिएगा क्योंकि ये क्वेश्चन अभी रिसेंटली आपको जो है जो रिसेंटली रेलवे के पेपर में पूछा गया है, ठीक। जैसे कि अगर बात करते हैं कि पहले तो वर्ल्ड इकोनॉमी आउटलुक जारी कौन करता है ये आप नोट कर लीजिए, तो I am करता है, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड करता है ना। इसकी स्थापना कब इस्टेब्लिश पूछा गया है, ठीक है, 1945 में। डब्ल्यू टी ओ मीन्स की वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन 1995 में, ठीक है। विश्व बैंक, विश्व बैंक का हुआ था 1944 में। ए डी बी का 1966 में। अब इसका मुख्यालय भी पूछ देता है भाई, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, ठीक है, तो इसका तो हो जाएगा जिनेवा में, है ना, इसका हो जाएगा मनीला में, ठीक, और इसका जो हो जाएगा Washington DC, Washington DC USA, और इसका भी है ना आईएमएफ का भी, दोनों का सेम हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे। राज्य विधान परिषद का प्रावधान भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निहित है, है ना। तो यहाँ पे अनुच्छेद बताना है आपको किस अनुच्छेद के में ये वर्णित है, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर, वन सिक्स नाइन, ठीक। एक क्वेश्चन आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि ए पी जे अब्दुल कलाम को भारत रत्न कब प्रदान किया गया था, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 1997 में, ठीक है। 1997 में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है क्योंकि ए पी जे अब्दुल कलाम को कौन नहीं जानता है, बच्चा बच्चा भी जानता है, और इसलिए भी फेमस है कि इन्हें मिसाइल मैन के भी नाम से जाना जाता था, इन्हें मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता था, है ना, ठीक। और इग्नाइटेड माइंड्स, ठीक है ना, इनके एक वो लिखा हुआ एक पुस्तक है, पुस्तक था क्या भाई, इग्नाइटेड, इग्नाइटेड माइंड्स, है ना, इग्नाइटेड माइंड्स पुस्तक के लेखक, पुस्तक इन्होंने लिखा था, क्लियर। और एक और यहाँ पे आया आता था क्वेश्चन कि इंडिया जो है, इंडिया 2020 मिशन, ठीक है, इंडिया 2020 मिशन भी इनकी पुस्तक है, मीन्स कि इनके लेखक हैं। इंडिया जो है 2020 मिशन के लेखक भी इन्होंने, इनकी, इनके लेखक, इनका लेखक इसका लेखक ए पी जे अब्दुल कलाम थे, ठीक है। तो दो तीन चार फैक्ट आपको याद रखने होंगे, ठीक। तो भारत का एकमात्र वैज्ञानिक जो राष्ट्रपति भी बने 1997 में, इनको भारत रत्न प्रदान किया गया। इग्नाइटेड माइंड्स की पुस्तक इन्होंने लिखा, इंडियन विजन 2020 भी इनकी लिखी हुई पुस्तक है। चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में किस नाम से जाना जाता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, तिब्बत की बात करें माउंट एवरेस्ट को तो कोमोलांगमा, ठीक है, क्या किस नाम से जाना जाता है? कोमोलांगमा के नाम से जाना जाता है। और अगर नेपाल में इसको किस नाम से जाना जाता है? सागर माथा के नाम से, सागर माथा के नाम से इसको जाना जाता है नेपाल में, है ना, नेपाल में, ठीक। चलिए, और माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई आप सभी को पता है कि कितना होता है, 8848 मीटर, है ना, ऊंचा है ये। आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि सस्ते आभूषण बनाने के लिए किस मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है, ठीक है। सस्ते धातु, सॉरी, सस्ते आभूषण बनाने के लिए किस मिश्र धातु का उपयोग किया जाता है, इसको आपको बताना है आंसर यहाँ पे। चलिए, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा डच मेटल, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा डच मेटल। चलिए आगे बढ़ेंगे कि मिट्टी में जो जो क्षारक तत्व को घटाने के लिए किसका उपयोग किया जाता है, है ना। मिट्टी में क्षारक तत्व को घटाने के लिए किस आ, का प्रयोग किया जाता है, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा जिप्सम, ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा जिप्सम। जिप्सम का जो है रासायनिक सूत्र क्या होता है, यहाँ पे नोट कर लीजिएगा, C S O four into two H two O, जिसे और भी क्या कहा जाता है, टू एच टू ओ, है ना। इसको और क्या कहा जाता है, calcium sulphate, calcium sulphate dihydrate, dihydrate. चलिए आगे बढ़ेंगे सवाल पे कि धमनियां रक्त का वहन करती हैं जो भरी होती है, तो धमनियां किसकी वहन करती है, जिसको कहते हैं आर्टरी, है ना। आर्टरी किसका वहन करता है, ऑक्सीजन, मीन्स कि ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये वहन करता है, है ना। ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ये क्या करता है, वहन करता है धमनियाँ। और एक यहाँ से एक और क्वेश्चन आता है, यहाँ पे तो हो गया आर्टरी की बात कर रहे थे, है ना, आर्टरी की बात कर ली। यहाँ पे एक और यहाँ इंपॉर्टेंट चीज़ बनता है कि सीरा के बारे में पूछा जाता है, जिसको कहते हैं वेन, है ना, क्या कहा जाता है, वेंस। ये क्या करता है, ये डीऑक्सीजनेटेड डीऑक्सीजनेटेड बल्ब मीन्स कि अशुद्ध कह सकते हैं, अशुद्ध रक्त को ये ले जाता है, अशुद्ध रक्त को ले जाता है। और धमनियाँ क्या करता है यहाँ पे, ये करता है शुद्ध रक्त। शुद्ध रक्त में ऑक्सीजनेटेड जो होता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाता है और ये डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को ले जाता है ना। ये क्या करता है, डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को टिश्यू से, टिश्यू से कहाँ को, सारे टिश्यू से कहाँ को ले जाता है, ये हार्ट को ले जाता है। और ये क्या करता है, हार्ट से पूरे बॉडी में ये ले जा जाता है धमनियाँ, है ना। ये क्या करता है भाई धमनियाँ, ध्यान रखिएगा, ये हार्ट टू ऑल बॉडी है ना, हार्ट टू ऑल बॉडी, और ये क्या करता है, ये ये हार्ट को ले जाता है ना, ये सारे जो ये कह सकते हैं बॉडी टू हार्ट, ये बॉडी टू हार्ट को ले जाता है, ठीक है। और यहाँ से एक क्वेश्चन आता है कि जैसे कि धमनियाँ तो शुद्ध रक्त को ले जाता है, यहाँ से एक और आता है कि ठीक है अपवाद के तौर में कौन सा होता है, तो पल्मोनरी आर्टरी होता है, ठीक है, जो कि शुद्ध रक्त नहीं, जो कि अशुद्ध रक्त ले जाता है। उसी तरह यहाँ पे एक पल्मोनरी वेंस भी होता है जो कि अशुद्ध नहीं शुद्ध रक्त ले जा जाता ले जाता है। तो यहाँ से ये इस तरह का भी क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कि मानव शरीर में लैंगरहैंस के आइसोलेट कहाँ पाए जाते हैं, इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ख। तो गाइस यहाँ पे पूरे फोर्टी क्वेश्चन।